नमस्कार दोस्तों इच्छाव का कभी अंत नहीं होता अगर आपकी एक इच्छा पूरी होती है तो दूसरी तुरंत जनम ले लेती है नमस्कार दोस्तों रादे रादे स्वागते आपका अपने यूटूब चैनल के भी रासी फल में आज हम बात करने जा रहे हैं कुम्बर आशी वालों के, कुम्बर आशी वालों का दो अगस्त दिन बुद्वार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन-किन चीजों से सावधान रहना होगा, और कुम्बर आशी वालों को आने वाले समय में वो कौन-कौन सी खु उनका प्रेम संबंद कैसा रहेगा। और साथी साथ उनका स्वास्त कैसा रहेगा। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आज का संपून राशी फल बताएंगे। अगर दोस्तों, आपकी भी कुम्बराशी हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तो आज बुद्वार है गणपती महराज का दिन है दोस्तो कॉमेंट में जय गणपती महराज जरूर लिखना दोस्तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैन पर पहली बार आएं तो चैन को सस्क्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को आल पर सिलेक्ट करें अब बा चrences रहेँ च Garavaन यसरे पच चल रहा है क्रिश्न पच दोस्तो आज सूरी देयो दाय होंगे सुबह 5.54 मिन्ट पे सुरियस्त होंगे साम 7.11 मिन्ट पे दोस्तो आज का सुब समय सुबह 10 बच के 27 मिनट से दो पहर 12 बच के 38 मिनट तक रहेगा अगर दोस्तो कोई सुब काम करना है तो इसी समय करें आपके लिए सुब रहेगा और साथ इसाथ आज का असुब समय साम 5 बच के 24 मिनट से साम 6 बच के 17 मिनट तक दोस्तो आज आपका लखी नंबर है चार और लखी कलर है औरेंज आप बात करते हैं दोस्तो आज के चानक नीती ग्यान के बारे में चानक जी कहते हैं जिस वैक्ति के अंदर होती है ये आदत उनकी जिन्देगी हो जाती है बरबाद जी हाँ दोस्तों, मन ही है, जो हमारी खुशी और दुख दोनों का कारण है जो वैक्ति अपने मन पर नियंतरन कर लिता है, वह सुखी है और जो नहीं कर पाता, वो सुखी भी नहीं हो पाता अक्सर हमारा मन हमें वो कारे करने को कहता है जिसका फल नुकसान दे होता है और हम वो काम कर बैठते हैं इसके अलावा कोई महत्व्मूर काम करते वक्त या कोई एहम फैस्तर लेते वक्त भी हमें अपने मन पर काबू रखना चाहिए क्योंकि असान्त मन से लिये गए फैसले आगे चल कर पस्तावी का कारण बन सकते है तो दोस्तो आज का चानक निति ज्यान आपको पसंद आयो तो एक लाइक जरूर कर देना अब बात करते हैं दोस्तो आज के कुम्बरासी फल के बारे कैसे रहेगा आपका आज के दिन आये जानते हैं तो दोस्तो प्यार उमीद सहानु भूती आसा वादिता और निष्टा जैसे सकरात्मक भावनाव को अपनाए ये गुण एक बार आपके अंदर रच बस जाए तो हर हालात में वे स्वयम ही सकरात्मक तरीके से उभर आएंगे अगर आप लोल लेने वाले थे और काफी दिनों से इस कारी में लगे थे तो आज के दिन आपको लोन मिन सकता है वो आपकी उमीदों पर खरा उतरेगा जिसे आप प्रेम करते हैं और उसके जड़िये आप अपने सपने को सकार होते हुए देख सकते दोस्तों फूल देखकर अपने प्यार काई जहार खरे छात्र छात्राओं को आज अपने काम को कल पर नहीं टालना चाहिए आपको जब भी खाली समय मिले अपने कारे को पूरा कर ले ऐसा करना आपके लिए हितकारी है जीवन साथी के साथ आज की साम वाकई कुछ खाश होने वाली है माता के साथ आज आप अच्छा समय बिता सकते हैं आज वो आप से आपकी बच्पन की बाते सेयर कर सकती है साथी आपको बताएं दोस्तों किसी विशिष्ट्र योजना को क्रिया निवित करने के लिए सक्रियता और सतर्कता सफल्द दिलाएगी अगर कर्ज लेने की योजना बना रहे थे तो अपनी चमता पर भी ध्यान रखे आज आर्थिक पच्छे थोड़ा कम जोर रहीगा इसलिए अपनी चमता से अधिक लोन लिने की कोशिश ना करे दोस्तों के साथ पारवरिक मेल जोर सभी के लिए खुसी और मनुरंजन लाएगा साथ ही आपको बताए दोस्तों मुहबबत में मिली धोका दड़िया ठगी आपकी जिन्दगी में मुश्किले उत्पन कर सकती है लेकिन इंसे ना डरे आपका आपके साथी के प्रती भरोसा इतना अटूठ होना चाहिए जो किसी भी परवा से या किसी भी अपवा से कभी तूठ ना पाए लव लाइप में यौनसु की अंतरंगता का आनन ले आज का दिन आपके लिए आधा उत्सा और पूरी सरह आसाव से भरा रहीगा अपने साथी के लिए अपने विचारों को बाटे ताकि गलत फ्यमियों को दूर किया जा सके आपके जीवन का याचरण सम्रिद्धी सफल था और सहान बूती से भरा हुआ है याद रखी रिष्टे और रास्ते तद खत्म हो जाते हैं जब पाव नहीं दिल ठक जाते हैं साथी आपको बताए किसी पुराने मित्र या परिवार के साथ बाहर घूमने जाना या बाचित का आनन लेना आपके मन को स्थिर करेगा आज कोई नया प्रियोग सुरू करना ठीक ना होगा अगर आप कोई नोक्री या कोई परिजना हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं तो तब वो पारंपरिक तरीके से ही कोशिश करें अब बात करें दोस्तो आपके लव लाइब की आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा आई ये जानते हैं तो दोस्तो दिन की सुरुवात अच्छी होगी आपके नीजी संबंध में आपके पार्टनर की खुशी और हसी की रौनक बिख्री रहेगी आपने अपनी नीजी जिन्दगी में मुश्किल दोर देखा है इसलिए आपको अपने पार्टनर के साथ घूमना फिरना और उनके साथ होने का आनंद लेना चाहिए एक कपल के रूप में स्वयम पर एक साथ हसने से आपकी सारी चिंता एक साथ गायप हो जाएंगी अब बात करें दोस्तो आपके आजके वैपार और कैरियर की तो दोस्तो ग्रहों के स्थितिय दर्सा रहिए कि एक नई उर्जा का संचार आप में नहीं थोने वाला है आप में अधिक से अधिक काम लेने की इच्छा प्रबल होगी और तब भी आप खुश ही रहेंगे इससे पता चलता है कि चीजे सकरात्मक दिसा में आगे बढ़ रही है लेकिन इत उस साम ही अपने स्वास्त को नजर अंदाज ना करे एक स्वस्त मन एक स्वरीर में और स्वस्त सरीर में ही वास करने के योग्य होता है तो दोस्तो ये था आज का कुम्बरासी का रासी फल रोज की कुम्बर आसी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन आल पर सिलिट करें आपका दिन सुभ हो नमस्त दोस्तो राधिकिश्णा